हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आप देख रहे हैं Vacancy Era Education और Vacancy Era Education के ज़रिए मैं आप सभी को आज एक बार फिर से अच्छी अपडेट देने वाला हूं। जी हां दोस्तों, अगर आप हमारे थंबनेल में देख रहे हैं सीधी भर्ती यानी कि नो एग्ज़ाम, तो दोस्तों मैं आपको पूरे प्रूफ के साथ से दिखाऊंगा। अगर आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो प्लीज़ दोस्तों देखिएगा पूरा वीडियो, क्योंकि आप अपने गाँव के अंदर ही नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। हर एक स्टूडेंट अपने गांव के अंदर नौकरी कर पाएगा। तो दोस्तों पशुपालन विभाग के अनुसार दसवीं बारहवीं स्टूडेंटों के लिए काफ़ी अच्छी भर्ती है। कैसी है ऑल इंडियन वैकेंसी ये भी आपको हम बताएंगे। 18 से 45 या 34 वर्ष तक के छात्र इसमें आवेदन करेंगे, कैसे करेंगे। तो दोस्तों सबसे अच्छी तो बात यह है कि क्योंकि ज़्यादातर आप लोगों ने सीधी भर्ती का थंबनेल देखा होगा, तो आज मैं इसके सीधी भर्ती का रीजन यानी कि जो कारण है वो भी आपको मैं दिखाऊंगा और एकदम 100% ये सीधी भर्ती होगी। तो जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे चैनल को लेके चलें आपको इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन के पास। इससे पहले हम शुरू करने से पहले सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, अगर प्लीज़ दोस्तों आपको अच्छा लगे, आप एक सरकारी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ऑन कीजिएगा और आने वाले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप प्राप्त कर पाएंगे। इसी दौरान आज हम नोटिफिकेशन के बात करें, आपको अप्लाई करने की बात की जाए तो सारी जानकारी आपको हम देंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं निम्न द्वारा निम्न पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन विज्ञापन एक से अधिक या एक से अलग-अलग जगह आप आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग आवेदन करने के लिए सबसे पहले पोस्ट की संख्या जो अलग-अलग ग्रामीण क्षेत्रों में होगी आपकी ज्वाइनिंग, आयु सीमा यहाँ पे देख सकते हैं, आयु सीमा के अलग-अलग है। एप्लीकेशन शुल्क जो आपको आवेदन तो देना ही होगा, क्योंकि आवेदन यहाँ पे जीएसटी 18% से जो भारतीय सरकार द्वारा नियम द्वारा लागू हो रहा है वो जीएसटी आपको यहाँ पे देना होगा। इसी दौरान ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा कराना होगा, आपको कुछ नहीं करना होगा, अपना name, date of birth, mail ID और आपको अपनी एक फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करके भेज देना होगा, यानी कि इतना सा काम आपको करना होगा। किसी भी क्वालिफिकेशन के लिए आपके पास या फिर आप जिस पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं, जैसे कौशल केंद्रीय प्रभाव के लिए शिक्षक योग्यता के अनुसार स्नातक होना ज़रूरी है, या फिर आपके पास 10वीं पास के स्टूडेंट हैं या फिर 12वीं पास के स्टूडेंट हैं तो पशुपालन उन्नति के लिए 10वीं वाले स्टूडेंट आवेदन करेंगे। कौशल प्रवेश सलाहकार के लिए 12वीं पास वाले स्टूडेंट आवेदन करेंगे। तो I hope कि ये आपको पसंद आया होगा। और इसी दौरान दोस्तों आपको बता दें ये सीधी भर्ती कैसे होगी। आपके गांव के आसपास क्षेत्र में, आपकी पंचायती क्षेत्र में आपको बुलाया जाएगा और आपका इंटरव्यू लिया जाएगा और फिर आपके इंटरव्यू के अनुसार आपको मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। मेरिट लिस्ट के अनुसार आपके जो गांव में आप सबसे ज़्यादा सीनियर या मेरिट होगी उसे इस नौकरी के लिए चुना जाएगा।
आगे हम बात करें आवेदन करने के लिए, क्योंकि सबसे बड़ा स्टूडेंटों का सवाल होता है आवेदन करने के लिए। तो आप इसके लिए आवेदन करने के लिए ये मोबाइल नंबर है, यहाँ पे इंक्वायरी कर सकते हैं। अगर आप इंक्वायरी नहीं कर पा रहे तो आप यहाँ से आवेदन भी कर सकते हैं। आवेदन यहाँ पे ऑप्शन है नोटिफिकेशन में अप्लाई ऑनलाइन, यानी कि ये दो जगह हैं, आप इन दोनों को देख सकते हैं। अगर ये नहीं कर पा रहे तो मैं आपको इसका लिंक नीचे दूंगा जिससे आप लोग आवेदन कर पाएंगे। तो अब हम ये आवेदन ऑनलाइन अप्लाई का क्या मतलब है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते आपके सामने इसका ऑफिशियली वेबसाइट का ऑन हो जाएगा और ऑन होते आप जो जिस जॉब के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उस जॉब को यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि हम बात करें यहाँ पे पोस्ट का विवरण सामने है, कौशल केंद्रीय कौशल विकास पर जो सलाहकार है, पशुपालन विभाग है, उन क्षेत्रों के यहाँ पे विवरण दिया हुआ है। एप्लीकेशन फ़ीस आपके सामने रखी हुई है। एप्लीकेशन फ़ीस जीएसटी इंक्लूड होके ये एप्लीकेशन फ़ीस होगी। अब हम बात करें आगे नेक्स्ट, अपना बस नेम ऐड करना होगा और अपना फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ, यानी कि तीनों चीज़ें ज़रूरी है। अब आगे बात की जाए मोबाइल नंबर, मेल आईडी और एड्रेस, आप किस राज्य के रहने वाले हैं उस राज्य का यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। चाहे भले ही भारत के किसी भी क्षेत्र से हो आप, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको एक बार फिर से रिपीट कर दूँ, ये ऑल इंडियन वैकेंसी है, अपने आसपास के ग्रामीण क्षेत्र में नौकरी आपको दी जाएगी। अब हम आगे बात करें तहसील, ग्राम पंचायत, पिन कोड या फिर जो भी क्वालिफिकेशन है, आपकी जो क्वालिफिकेशन होगी वो यहाँ पे इंक्लूड हो जाएगी। साथ ही हम बात करें आपको अपनी एक फ़ोटो और एक सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आप इसे कम कंप्लीट कर सकते हैं फॉर्म को और प्रिंट अपने साथ निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। इसकी अंतिम तारीख काफ़ी करीब है, पंद्रह जून से पहले आपको आवेदन करना होगा और आपको ये जल्दी ही आवेदन करना होगा। तो चलिए दोस्तों ये है इसका विवरण। अगर आपको फिर भी इसके अलावा किसी प्रकार की समस्या हो तो आप हमें कमेंट में लिखिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।